नमस्कार से पोश्ट में आपका स्वागत है मैं सनेहा भारतिया आपके साथ बीजेपी के सांसद गुस्से में है जी हाँ नितिसकुमार की योजनाओ को देखकर के गुस्से से लाल पिला हो गये है बीजेपी के सांसद अपने ही सरकार पर सवाल खरे किये हैं एक बार फिर से नितिसकुमार की मुस्किले बढ़ गई है जी हाँ आपको बता दे कि BJP के सांसद है रामकृपाल यादव वो गुसे में है दरसल क्यों है गुसे में वो आपको बताते हैं दरसल बिहार में सरक निर्मान के नाम पर लूट मची हुई है उनका कहना है सरक के नाम पर घटिया निर्मान कर दिखावा किया जा रहा है खोद इसका खुलासा बीजेपी के सांसद राम कृपाल यादब ने किया है अपने ही सरकार पर उन्होंने सवाल उठाया है बीजेपी के पाठ्ली पुत्रा सांसद राम कृपाल यादब रात में विक्रम विधांसवास शेतर में कारकरम में शामील होकर के लौट रहे थे रास्ते में देखा कि बिहार के P.W.D. के द्वारा ठेकेदार के द्वारा सरक का निर्मान कर आया जा रहा है सांसन दे गारी रुकवा कर देखा और निरुक्षन किया इस दोरान पता चला कि सरकार के मापडंड के अनुसर काम नहीं हो रहा है धलाई के दोरान कोई भी अधिकारी वहाँ पर मौजूद नहीं थे यह सरक बिक्रम इधानसवार शेतर के बिक्रम प्रखंड के अराप में PCC ढलाई ठेकेदार के द्वारा कराया जा रहा था 12 इंच के जगह पर 9 इंच वह भी बिना छर दिये हुए यह ढलाई किया जा रहा था बालों के साथ साथ गिट्टी और सिमेंट भी घटिया क्वाइलिटी का था यह देख गुस्से में तम तम आ गए सांसद साहब पश्मी पीड़म लुडी के इंजिनियर को सांसद ने कॉल किया और जानकारी ली इस दौरान सांसद राम किपाल यादव ने अधिकारियों को फटकार भी लगाए और कहा कि आप साइट पर जाकर देखे आपके एक भी अधिकारी वहां मौजूद नहीं है तो काफी गुस्से में नजर आ रहे थे राम किपाल यादव आप खुद तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से वो गुस्सा करते हुए नजर आ रहे हैं अपने ही सरकार पर उन्होंने सवाल उठाया है सरक निर्मान के नाम पर लूट मची है उनका कहना है अगर आपको ये ख़बर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा फेस्बुक पेज को भी लाइक और फॉल कीजेगा धन्यवाल